Hello friends, burgers तो आपने बहुत तरीके के खाए होंगे, लेकिन इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ kurkure burger, क्योंकि ये पहले ही बहुत फेमस हो चुका है और बहुत ही वायरल भी हुआ था ये सोशल मीडिया पर। तो आज हम इसको घर पे ही बनाना सीखेंगे। इसका आइडिया भी मुझे सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंस से ही हुआ था, क्योंकि ये इतना ज़्यादा पसंद किया जा रहा था लोगों में और लोग जो है वो पूछते थे कि ये किस तरीके से घर पे बना सकते हैं और ये क्या वैसे ही ऑथेंटिक बन पाएगा या नहीं कि जो स्ट्रीट स्टाइल हम लोग खाते हैं। तो आज हम मिलकर के बनाने वाले हैं ये क्रिस्पी kurkure burger की रेसिपी। तो डिले किए बिना शुरू करते हैं आज का वीडियो। Let's get started. तो सबसे पहले burger बनाने के लिए हमें चाहिए उसकी टिक्की। तो 4 से 5 यहाँ पे मीडियम साइज़ के मैंने देखिए इस तरीके से आलू ले लिए हैं। आप किसी भी शेप और साइज़ के ले सकते हैं, जितना रिक्वायर्ड हो आप उतने आप पोटैटोज़ ले सकते हैं। और इस तरीके से एक मैं ग्रेटर ले रही हूँ। मैं यहाँ पे कद्दूकस करूँगी आलू को। आलू देखिए उबले हुए हैं, हम उनको हाथों से भी मसल सकते हैं, लेकिन ग्रेटर से जब हम करते हैं तो वो बहुत ही अच्छी उसकी टिक्की बनती है। तो आलू को मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ग्रेटर से ही करें। अगर आप कद्दूकस नहीं करना चाहते हैं उनको तो आप हाथों से मैश कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि टिक्की बहुत ही अच्छी बनती है। बाहर की जो टिक्की होती है वो इसीलिए इतनी क्रिस्पी और अच्छी बनती है क्योंकि उसके आलू वो कद्दूकस करके डालते हैं। तो देखिए आलू यहाँ पे बातों बातों में कद्दूकस कर लिए हैं मैंने। तो इसके बाद में मैं क्या करूँगी, यहाँ पे कढ़ाई एक ले लूँगी और इसमें एक बड़ी चम्मच यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। और मैंने प्याज काट के रखी हुई थी, ये एक मीडियम साइज़ की प्याज मैंने यहाँ पे काटी है। जैसे ही हमारा ऑयल जो है वो गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। तो प्याज आप बड़ी छोटी जैसे भी चाहें उस तरीके की ले सकते हैं। अगर प्याज नहीं भी डालना चाहते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ पे मटर भी डाल सकते हैं। मैंने मटर नहीं डाले हैं क्योंकि मेरे घर में बिना मटर की टिक्की पसंद की जाती है। तो जैसे ही ये थोड़ा सा लाइट कलर की हो जाएगी, पिंकिश और ट्रांसपेरेंट सी हो जाएगी हमारी जो प्याज है, उसके बाद में मैं यहाँ पे देखिए कुछ 2-3, देखिए जब कलर ये ऐसे हो जाएगा तो 2-3 हरी मिर्च यहाँ पे मैंने पतली लंबी हरी मिर्च ली थी। तो आप चाहें तो इसको डाल सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो इसको 4 से 5 क्वांटिटी में डाल सकते हैं। इसके बाद एक चम्मच, जो छोटी चम्मच होती है, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ी चम्मच आपने यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देना है। तो देखिए धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा रखें और सारी चीज़ों को, मसालों को मिला लें। तो देखिए ध्यान रखिए अभी मैंने इसमें सॉल्ट यानी नमक नहीं डाला है। तो पहले थोड़ा सा इस तरीके से मैं मसालों को मिला लूँगी। और इसके बाद में जो हमने आलू ये बॉईल करके रखे थे, जिन्हें ग्रेट कर लिया था, कद्दूकस कर लिया था, अब वो भी मैं इसमें डाल रही हूँ।
तो देखिए सारी चीज़ें ऐसे मैंने डाल दी हैं और उसके बाद में अच्छी तरीके से आपको ये मसाले के साथ में आलू को मिला लेना है। जो सारा मसाला हमने तैयार किया है वो आलू में अच्छी तरीके से लग जाए, आलू के साथ में बाइंड होने लगे। तो इसको मिक्स करने से पहले यहाँ पे मैंने 2 चम्मच छोटी जो थी वो नमक डाल दी है और इसके बाद में मैं अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर रही हूँ। तो नमक आप यहाँ पे अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, आप सेंधा नमक ले सकते हैं, आप काला नमक ले सकते हैं, या काली मिर्च का जो पाउडर आता है तो आप वो भी ले सकते हैं, पेपर पाउडर। तो यहाँ पे अच्छी तरीके से ये जब पक जाएगा तो उसके बाद में हम इसको क्या करेंगे, एक प्लेट में निकाल करके रख लेते हैं ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए, क्योंकि हम ठंडा होने के बाद ही टिक्की बनाएंगे। तो प्लेट में निकाल के रख लेते हैं और जिसमें हमने पोटैटो ग्रेट किया था उसी बर्तन का यूज़ करेंगे। उस बर्तन के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे 1 कप मैदा ले लेंगे। 1 कप मैदा लेने के बाद में यहाँ पे आधा कप उसी कप से, सेम कप से चावल का आटा लिया है। चावल का आटा अगर आपके पास में नहीं है तो आप मिक्सी में पीस सकते हैं चावल। और 1 छोटी चम्मच नमक डाल दिया है, 1 छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर यानी ब्लैक पेपर जो पाउडर होता है, और 1 छोटी चम्मच यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। कश्मीरी लाल मिर्च इसलिए यहाँ पे डाली है क्योंकि उसमें थोड़ा कलर आ जाता है और वो खाने में इतनी तीखी नहीं होती। और इसके बाद में देखिए यहाँ पे 1 ग्लास पानी मैं डाल रही हूँ, लेकिन मैं धीरे धीरे करके डाल रही हूँ। आप देखेंगे कि इतना जो मैंने कॉर्नफ्लावर डाला है और राइस जो फ्लोर डाला है मैंने, उसमें मुझे कम से कम एक ये जो मैंने ग्लास लिया है इतना ही मुझे लगा, लेकिन मैं सारा नहीं एक साथ डाल रही हूँ। और ये जो मैं बैटर बना रही हूँ इसको एक ही डायरेक्शन में मैं घुमा रही हूँ। इससे क्या होता है कि कोई भी लम्ब्स नहीं पड़ते हैं। तो आप भी एक ही डायरेक्शन में इसको घुमाते जाएं और पानी धीरे धीरे करके डालें। एक साथ पानी डालने से उसमें गांठें रह जाने का डर होता है। तो देखिए इस तरीके से एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए हमने इस तरीके का वाटर और फ्लोई कंसिस्टेंसी का एक बैटर तैयार कर लिया है। तो बस यही बैटर हमें चाहिए। ये बैटर बन जाने के बाद में इसको हम साइड में रख लेते हैं और एक बोल में ब्रेड के क्रम्स लिए हैं। ब्रेड क्रम्स यहाँ पे अगर आपके पास में नहीं है तो ब्रेड को आप पीस सकते हैं और उसको हल्का सा आप रोस्ट कर लें, आपके ब्रेड क्रम्स तैयार हैं। तो ये करने के बाद में मैंने यहाँ पे कढ़ाई में थोड़ा ऑयल जो है फ्राई करने के लिए रख दिया है ताकि जब तक हम टिक्की बनाएं हमारा तेल जो है वो गर्म हो जाए। तो देखिए सारी चीज़ों को इस तरीके से मैंने ले लिया है एक साथ। एक जगह ब्रेड क्रम्स रख लिए हैं, एक प्लेट रख ली है यहाँ पे, और ये जो हमारा बैटर था ये रख लिया है। तो चलिए फिर जो हमने अब ये मिक्सचर बनाया था आलू का, इसे अब हम आलू की टिक्की बना लेते हैं। तो बाहर थोड़ी सी हैवी टिक्की बनती है, अगर आप थोड़ी पतली और छोटी टिक्की बनाना चाहें तो वैसे बना सकते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल बाहर जिस तरीके से बनाया जाता है ये बर्गर उसी तरीके से बना रही हूँ। तो मैं थोड़ी सी बड़ी टिक्की बना रही हूँ साइज़ में। अब हमें क्या करना है कि टिक्की हमारी बन गई है, तो ये जो बैटर हमने बनाया है उसमें हमें इसको डिप करना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरीके से ये कोट हो जाना चाहिए बैटर इसमें। कोट हो जाने के बाद में इसको आप एक बार निकाल लें, ये बैटर इसमें ना रहे, क्योंकि अब इसके बाद में हम ब्रेड क्रम्स में इसको डालने वाले हैं। तो ब्रेड क्रम्स इसमें अच्छी तरीके से कोट कर दें आप। ब्रेड क्रम्स जितने ज़्यादा अच्छे आप इसमें लगाएंगे उतनी ही क्रिस्पी जो है आपकी टिक्की बनेगी। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से कोट कर दिए हैं। अब हम इसको साइड में रख लेते हैं प्लेट में। तो इसी तरीके से हम सारी जो टिक्की है वो बनाते जाएंगे। आप अपने हिसाब से इसका साइज़ रख सकते हैं, छोटा बड़ा कैसे भी। तो देखिए यहाँ पे मैं बड़ी बड़ी टिक्की बना रही हूँ और अच्छी तरीके से डिप कर रही हूँ इसको बैटर में, ताकि ये अच्छी तरीके से इसमें कोट हो पाए हमारे ब्रेड क्रम्स। तो देखिए आप चाहे तो इसको दो दो बार भी आप इस बैटर में डुबो सकते हैं और इसको ब्रेड क्रम्स की कोट एक लगा सकते हैं। तो ये क्रिस्पीनेस को बढ़ाएगा बेसिकली ब्रेड क्रम्स, इसीलिए हमने ये प्रोसेस किया है। तो देखिए इस तरीके से टिक्की हमारी सारी बन गई है। सेम प्रोसेस से हम टिक्की बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 4 टिक्की जो है वो प्रिपेयर कर ली है सेम इसी तरीके से। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो इनको फ्राई करने के लिए देखिए हमारा तेल जो है वो मीडियम गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म ना हो। तो इस तरीके से एक करची ले लेंगे, चम्मच या झाड़नी, आप जो भी लेना चाहें, जो भी आप इसे कहते हैं। तो एक चम्मच में इस तरीके से लेके टिक्की को और फिर हम इसको ऑयल में जो है वो इस तरीके से डालेंगे। देखिए तो जैसे ही आप इसको गर्म ऑयल में डालेंगे तो आपको ऑयल इसके ऊपर भी हल्का हल्का स्प्लैश करते रहना है। तो 2 मिनट इसको लगेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 3 मिनट लग सकते हैं अगर इतना ज़्यादा गर्म नहीं हुआ ऑयल तो। तो 2 से 3 मिनट में ये मीडियम फ्लेम पे बिल्कुल अच्छी तरीके से टिक्की पक जाएगी और फ्लिप करके इसको दूसरी तरफ से भी पका लेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये कितना अच्छा गोल्डन और क्रिस्पी हमारी टिक्की जो है वो लग रही है। तो आप इसको जिस तरीके से चाहें, थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी चाहें तो उसको ज़्यादा देर तक पका सकते हैं, कम क्रिस्पीनेस चाहें तो उसको थोड़ा आप जल्दी ऑयल से निकाल लें। तो देखिए इसी तरीके से सिमिलर वे से हम सारी टिक्की एक एक करके जो है फ्राई कर लेंगे। इसके ऊपर आप ऑयल स्प्लैश करते रहें ताकि ये नीचे से लगे ना। वैसे ये क्योंकि इसमें कोटिंग इतनी अच्छी हो जाएगी तो ये जो है बर्तन के तले में टिक्की हमारी लगेगी नहीं। फिर भी आप इसको थोड़ा सा आराम से ही करें प्रोसेस को, और ज़्यादा तेल जो है उसको गर्म ना करें, आप मीडियम हॉट ही रखें, क्योंकि क्या होगा ना वो जो टिक्की है वो अंदर से भी पक जाएगी। तो देखिए इस तरीके से सारी जो टिक्की है हमने क्रिस्पी गोल्डन कर लेनी है, बिल्कुल ब्राउन इसी तरीके से कलर की। तो देखिए कितनी क्रिस्पी लग रही है ना देखने में ही। तो आप इस तरीके से इनको फ्राई कर लें। तो यहाँ पे देखिए कितनी क्रंची और क्रिस्पी हमारी जो टिक्की है वो तैयार हो गई है। तो इसके बाद में अब हम चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस पे, इनको बना करके हम रख देते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, तो देखिए जिस बोल में हमने ब्रेड क्रम्स लिए थे उसी सेम बॉल में ही मैंने कॉर्नफ्लेक्स ले लिए हैं। अब कॉर्नफ्लेक्स यहाँ पे इसलिए लिए हैं क्योंकि अब हमें बर्गर को भी सेम प्रोसेस में ही बनाना है। तो देखिए नेक्स्ट आप देखते जाएंगे कि क्यों हमने यहाँ पे कॉर्नफ्लेक्स लिए हैं और ब्रेड क्रम्स नहीं लिए। तो अब यहाँ पे ये देखिए इस तरीके के मैंने बर्गर के बंस ले लिए हैं। आप छोटे बंस आते हैं, बड़े आते हैं, आप अकॉर्डिंगली जो आपको अवेलेबल हो उसके हिसाब से करें और इन्हें 2 पीसेस में कट कर लें।
तो देखिए इस तरीके से अब हमने इन्हें दो पीसेस में जो है वो डिवाइड कर लिया है। इसके बाद में देखिए मैं यहाँ पे मेयोनीज़ के कुछ आपको ऑप्शंस दिखा रही हूँ। आप इसमें से जो भी चाहे मेयोनीज़, केचप या सॉस या हरी चटनी जो आप घर पे धनिए की भी बनाते हैं, धनिए और पुदीने की, तो जो भी आपके पास में अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास में यहाँ पे मेयोनीज़ के ऑप्शंस अवेलेबल थे, मेरे पास घर पे रखी हुई थी, इसीलिए मैं यूज़ कर रही हूँ। तो आपको जो भी केचप, सॉस, मेयोनीज़ या किसी और चीज़ का फ्लेवर आपको पसंद हो तो आप वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, या कोई ब्रेड स्प्रेड भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप ये लगाने के बाद में इसको अच्छी तरीके से स्प्रेड कर दें और फिर ये जो एक टिक्की थी इसको किसी एक बन पे ऐसे रख दें, जो नीचे वाला बन का पोर्शन होगा उस पर रख दें। और इसके बाद में कटे हुए टमाटर, प्याज, खीरा, लेटस जो भी आपको पसंद हो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ टमाटर और प्याज का यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए चीज़ इस तरीके से मैंने जो लिया है, अगर आप चाहें प्रॉपर पूरा लगाना चाहें तो आप पूरा चीज़ का पीस लगा सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से उसको पीसेस में कट करते हुए थोड़ा सा लगा सकते हैं, या मोज़रेला चीज़ को भी कद्दूकस करके इस पर डाल सकते हैं। तो ऊपर वाले पोर्शन से बन से इसको इस तरीके से ढक दें और हल्का सा प्रेस कर दें। अब ये जो हमने बैटर बनाया था, अब इसमें बारी आ गई है इसको डिप करने की। सेम जैसे हमने टिक्की को डिप किया था, तो इस बैटर में इसको प्रॉपरली आपको लगाना है। बस थोड़ा सा ध्यान आपको ये रखना है कि burger के अंदर जो हमने फिलिंग इसमें यूज़ करी है वो आपकी निकल ना जाए। तो इसको बस अच्छे तरीके से इसमें कोट कर दे बैटर में। तो ये देखिए इसको थोड़ा सावधानी से करें ताकि अंदर की चीज़ें जो हैं वो आपकी स्पिल ना हो जाएं। तो बैटर में डिप करने के बाद में अब हम इसको कॉर्न फ्लेक्स से जो है कोट कर लेंगे। तो अच्छी तरीके से कॉर्न फ्लेक्स की कोटिंग लगाएं। तो यहाँ पे हमने ब्रेड क्रम्स को यूज़ ना करते हुए कॉर्न फ्लेक्स का यूज़ किया है, क्योंकि इससे बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और क्रंचीपन आ जाएगा हमारे बर्गर्स में। और बाहर भी जो है इसी तरीके से वो कॉर्न फ्लेक्स ही यूज़ करते हैं। तो देखिए बर्गर्स जो है वो हमारे रेडी हो गए हैं फ्राई करने के लिए। तो इसको थोड़ा सा आप इस तरीके से एक बार झाड़ लें हाथों से, ताकि जो एक्स्ट्रा इसमें कॉर्नफ्लेक्स लग गए हों वो पहले ही हमारे यहाँ पे निकल जाए, ऑयल में सेपरेट ना हो। तो देखिए जिस तरीके से हमने टिक्की इसमें फ्राई करी थी, बर्गर्स को भी बिल्कुल उसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक इनको हमें फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए सेम वे जिस तरीके से टिक्की में हमें ज़्यादा हॉट ऑयल की ज़रूरत नहीं थी, मीडियम गरम तेल चाहिए था, उसी तरीके से बर्गर्स भी मीडियम हॉट ऑयल में ही आपको फ्राई करने हैं। तो इसको आराम से थोड़ा सा फ्लिप करें। फ्लिप करते हुए ध्यान रखें कि आपका जो ये हॉट ऑयल है वो स्प्लैश ना हो जाए। तो देखिए बर्गर्स जो हैं वो हमारे इस तरीके से पूरा रेडी हो चुके हैं फ्राई होने के बाद। तो इनको आप पेपर किचन टॉवल पे निकाल सकते हैं और दूसरे बर्गर्स भी हम इसी तरीके से बना लेते हैं। तो यहाँ पे एक जगह पे मैंने मेयोनीज़ यूज़ किया है, दूसरी जगह पे टोमेटो केचप का यूज़ किया है।
तो इस तरीके से लगाने के बाद में यहाँ पे पहले मैं चीज़ के स्लाइसेस रख रही हूँ। तो चीज़ स्लाइसेस रखने के बाद में जो टिक्की थी उसको रख दिया है और ऊपर से जो आप डालना चाहें इसमें, जैसे कि प्याज, टमाटर, खीरा या लेटस, जो भी आप चाहें अपनी विश से वो इसमें डाल सकते हैं। और इसके बाद में बन को इस तरीके से ढक दें या बंद कर दें। उसके बाद में इसे बैटर में डिप करने के बाद में सेम वे हम कॉर्नफ्लेक्स से इसको कोट करेंगे। आपको लग रहा है कि अगर एक कोटिंग से नहीं हो रहा है तो आप दो भी कोट इसमें कर सकते हैं, इससे ज़्यादा क्रंची और ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो देखिए इसको मीडियम हॉट ऑयल में हम इस तरीके से इसे फ्राई कर लेंगे और अच्छी तरीके से इसको फ्लिप कर देंगे। फ्लिप करने के बाद में दोनों तरफ से एक burger पकने के बाद में इसको हम हॉट ही सर्व करने वाले हैं। तो अच्छे तरीके से इसको बन जाने के बाद में गोल्डन ब्राउन इसको हो जाने के बाद में इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए इसी तरीके से मैंने सारे ये जो चारों के चारों आप क्रिस्पी बर्गर्स देख रहे हैं इस तरीके से ही मैंने बनाए हैं। तो बनाने के बाद में चलिए अब इसको हम टेस्ट करते हैं। टेस्ट करने से मेरा मतलब है कि हम उठा करके कोई भी एक burger देखते हैं कि वो अंदर से कैसा बना है। तो देखिए मैं दोनों इस तरीके से पीसेस में इसको कट कर लूँगी burger को। तो ये बहुत ही ईजीली कट हो जाता है। तो आप भी इसको घर में ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। तो आप देख सकते हैं दो पीसेस में हो जाने के बाद में ये ऊपर से कितना क्रंची लग रहा है, कितना क्रिस्पी लग रहा है और अंदर से कितना जूसी लग रहा है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आज की आपको एक Kurkure burger street style recipe कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें और अगर अभी तक नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑल के लिए हिट कर दें ताकि मेरे चैनल से जुड़ी सारी अपडेट्स और वीडियो के आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मैं आपको मिलती हूँ अगली वीडियो में अगली कोई भी बहुत ही बढ़िया मज़ेदार रेसिपी के साथ में। तो तब तक मेरे चैनल पे बाकी वीडियोस का लुत्फ़ उठाएं और जो स्क्रीन पे दिख रही हैं आपको वीडियो और प्लेलिस्ट का लिंक, अगर आप देखना चाहते हैं तो सिंपली उस पर क्लिक करें। Have a good day, take care, thanks for watching.